Hello everyone, welcome to our channel Nanak education point. Myself Heena takkar. और आज का जो हमारा टॉपिक है बेसिकली वो ये है कि एग्जाम्स के अंदर 95% मार्क्स कैसे लाएं। यानी 95% आप अगर मार्क्स लाना चाहते हैं सिर्फ और सिर्फ एक दिन की तैयारी के साथ या दो दिन की तैयारी के साथ, तो आप 95 प्लस स्कोर कैसे कर सकते हैं। सो, ये वीडियो हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस है। जब हम लाइक कॉपीज वगैरह चेक करते हैं तो हम ये एक्सपीरियंस आपको बता पाते हैं। और जो बच्चों ने 95, 95% से ज़्यादा स्कोर किया है उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर करा, जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ, ताकि आप एक या दो दिन भी इतनी मेहनत करें और ये टिप्स जो मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ वो फॉलो करके आप भी 95% स्कोर कर सकते हैं या उससे ज़्यादा भी ला सकते हैं। तो आओ फटाफट से देखते हैं कि कौन-कौन से जो टॉपिक्स हैं, यानी कौन-कौन से जो टिप्स हैं जो हम फॉलो अप कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले आप लोगों को अपने एग्जाम्स के अंदर स्केल, ठीक है, पेन, पेंसिल, इरेजर सब कुछ लेकर चलना है और स्केल के बिना बिल्कुल नहीं जाना। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो इग्नू का जो स्टडी मटेरियल है वो आप लोगों को पढ़ने में बोरिंग लगता होगा कहीं ना कहीं, लेकिन मैं ये बोलना चाहती हूँ कि अगर आप लोगों को लगता है कि आपके पास इतना टाइम नहीं है, आप वर्किंग है कहीं और आप एक या दो दिन की तैयारी के साथ 95 लाना चाहते हैं, तो आपकी स्ट्रीम कोई भी है, चाहे आप आर्ट्स से हैं, चाहे आपका commece है, चाहे आप साइंस है, चाहे B A, B com, B S C कुछ भी कर रहे हो, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप ही के लिए बनाया जा रहा है। सो, सबसे पहले अगर मैं मेन पॉइंट की बात करूं तो आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है और कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी वो मैं आपको बताने वाली हूँ, राइट। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो वो ये है कि सबसे पहली चीज़ ये होनी चाहिए, नंबर वन जो टिप है जो आप लोगों को मैं देना चाहती हूँ वो है आपकी राइटिंग की। ठीक है, आपको जो राइटिंग है वो अपनी क्लियर रखनी होगी, राइट। अगर आप अपनी राइटिंग को क्लियर रखेंगे तो टीचर परेशान नहीं होगी, क्योंकि टीचर अगर परेशान हो जाती है तो आपके मार्क्स काट लेती है, राइट। और आपको टीचर को बिल्कुल परेशान नहीं करना, कटिंग बिल्कुल नहीं करनी, राइटिंग को बिल्कुल ही क्लियर रखना है, ठीक है। नंबर टू जो आपको टिप देना चाहूंगी वो मैं ये है कि आपको अटेम्प्ट करने हैं। क्या अटेम्प्ट करने हैं? आपको जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, क्योंकि आप जब भी कोई क्वेश्चन छोड़ देते हैं तो वहां से आपको मार्क्स मिलने की संभावना बिल्कुल जीरो हो जाती है। तो आपको सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, कोई भी छोड़ना नहीं है। तीसरा जो टिप है जो मैं आपको देना चाहूंगी वो ये है कि आपको मेन पॉइंट को अंडरलाइन करना बिल्कुल नहीं भूलना, यानी जो आपका मेन पॉइंट्स है और आपको आंसर अपने मेन पॉइंट्स के अंदर देने हैं और उनको अंडरलाइन करना ही करना है, क्योंकि आपका ये बहुत ही ज़्यादा, मैं इसको प्रॉपर मार्क करना चाहती हूँ इस पॉइंट को, यानी इस थर्ड वाले पॉइंट को जहाँ से आपकी परसेंटेज बिल्कुल ज़्यादा बढ़ जाती है वो है आपके मेन पॉइंट की। फॉर एग्जांपल आपका कोई सा भी टॉपिक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर आ, कोई भी, जैसे कि मान लीजिए आपका टॉपिक है इंग्लिश, ठीक है, तो आपको इंग्लिश को ही जो है ऐसे अंडरलाइन कर देना है, ठीक है। तो इससे क्या है, इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा आपके आंसर में, आपको अंडरलाइन करना भूलना नहीं है, इससे आपको बहुत अच्छे खासे मार्क्स मिल।
लास्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो होते हैं, ठीक है, आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कर लेने हैं आपको। कितने सालों के करने हैं? तो आपको थ्री टू फाइव ईयर्स, यानी तीन से पाँच साल के जो अगर आप प्रीवियस पेपर कर लेते हैं आपको सारा का सारा पेपर वहीं से मिलने वाला है। जी हाँ, लास्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप लोग कर लें तो आपको जो है सारे क्वेश्चन वहीं से दिखाई देंगे डेफिनेटली। सो नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट स्कोर करना है या इससे ज़्यादा करना है तो नाइन्टी फाइव प्लस के लिए आपको डेफिनेटली अपनी राइटिंग को क्लियर रखना है, अटेम्प्ट सारे क्वेश्चन करने हैं, मेन पॉइंट को अंडरलाइन करना बिल्कुल नहीं भूलना है और आपके लास्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़रूर से ज़रूर कर लेना है, राइट। और मैं बताना चाहूँगी कि हो सके अगर आप तो एक चीज़ और करें कि अपने एग्ज़ाम से पहले जो है एग्जाम्पल ज़रूर रेडी कर लें, क्योंकि अगर आप एग्जाम्पल रेडी कर लेंगे तो उससे आपके टॉपिक को एक्सप्लेन करने में बहुत आसानी होगी और ये इग्नू का जो है मेन पॉइंट है, ठीक है। इग्नू एग्जाम्पल्स पे बहुत बिलीव करता है, चाहे बोले चाहे ना बोले, आपको इस पे ज़रूर वर्क करना है, ठीक है। सो मैंने आपको पूरी टिप्स दे दी हैं। अगर आप लोग बोलेंगे मैं नेक्स्ट वीडियो इसके ऊपर भी बनाऊंगी कि आपको अपनी आंसर शीट को किस तरीके से प्रेजेंट करना होता है। अगर आप कहेंगे, कमेंट करेंगे तो जल्द से जल्द इसके ऊपर वीडियो मैं बना दूंगी। बट अभी ये जो मेन जो आपको बताना था 95% स्कोर करने का या उससे ज़्यादा का, सो ये टिप्स ज़रूर फॉलो करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स तक, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.